इस वक्त मुंबई हमलों के ट्राइल से जुड़ी एक बड़ी ख़बर आ रही है 26-11 हमले में डेविड कॉल्मेन हैडली गवाहा बनने को तैयार हो गया है लेकिन साथ ही उसने एक शर्थ भी रखी है कि उसे माफी मिल जाए आपको बताएं आज ही बड़ी एक ख़बर ये भी आई थी कि डेविड कॉल्मेन हैडली की मुंबई की कोट में वीडियो कॉन्फरेंसिंग के जरिये पेशी होगी और बड़ी खबर इस वक्त ही आ गई है कि गवाहा बनने के लिए तैयार है है हेडली लेकिन साथ ही उसने ये शर्थ रखी है कि उसे माफी दी जाए आपको बताएं डेविड कॉल्मेन हेडली जो शिकागो जेल में बंद है साथी मुंबई हमलों के मुख्यारूपियों में से विद्या जुड़ गई है इस वक्त हमारे साथ और जानकारी के साथ विद्या ये विडियो कॉन्फरेंसिंग वाले मसले से ही जुड़ी खबर है जी बिल्कुल आज वीडियो कॉंसेंस के जरिये डेविड हीडली को मुंबई की अदालत में पेश होना था अदालत में 11 जो उसके खिलाफ जो धाराएं और अलग अलग जो और्डनीजमेंस उसके लिए लिया है पारे में उसके बताया गया, उसने समय पूछा यतारति है उसके बाद जो उसके बढराएंbilir आजिया है उत्यूर्य में में अदालत कि लिए खुकान गे इसके वा packetsावी यादेशा के जो आजिनुद को महांने हीir है उसके उसमें भी वो अब चाहता है कि वो सारे बाते वह खु़ście बता देगा लेकिन उसे माफिए मेंने चाहिए जो इंप प्रक के वकीन है उन्होंने आधी घंटे का समय माँगा है वो चाहते हैं कि वो अपने वकीलों तो और दोसरे वकीलों और जो आधिकारी है मुंबई पुलिस के आला अधिकारी उनसे बात कर लें उनसे बात करके जब यह वो मान लेंगे कि सरी डेविड कोर्मन हेडली अपने सारे गुनाहों के लिए मापी मांग तो रहा है लेकिन वो सारी और भी बातें वो शायद बता देगा मुंबई जो अदालत में तो दूस अधिकारी शुष्मा स्वराज बोल रही है जिडियूल यानि कब-कब किस-किस पिलर की मीटिंग होगी और मुड़िटीज यानि कौन-कौन सेकरेटरी या किस लेवल पर ये डायलोग होगा लेकिन जो सबसे बड़ी चाहिए लेकिन जो सबसे बड़ी चाहिए अपन उस त